प्रिय मित्रों, प्रभु यीशु क्रिस्त के नाम में प्रेम भरा नमस्कार। हम आप सबका Satya Vachan कार्यक्रम में एक बार फिर से स्वागत करते हैं और आशा करते हैं कि आप सब प्रभु के अनुग्रह से भले चंगे हैं और स्वस्थ हैं। Satya Vachan हम सब के लिए हमारे जीवन में परमेश्वर के उद्देश्यों को प्रकट करने के लिए है कि हम अपने सृष्टिकर्ता परमेश्वर के मार्ग में बढ़ते चले जाएं। बाइबल परमेश्वर का जीवित वचन है जो मनुष्य को मृत्यु से जीवन की ओर आगे बढ़ने में सहायता करता है। मनुष्य अपने आप से जीवन का सही कदम कभी नहीं उठा सकता, क्योंकि हम अपने आप से इस पृथ्वी पर नहीं हैं। परमेश्वर ने हमें जीवन दिया है, इसलिए Satya Vachan में हम बाइबल का क्रमबद्ध अध्ययन कर रहे हैं और परमेश्वर के वचन से मार्गदर्शन प्राप्त कर रहे हैं कि हम जानकारी की कमी में किसी बात के लिए परमेश्वर के विरोधी ना बन जाए, क्योंकि बाइबल में इब्रानियों की पत्री उसके दसवें अध्याय इकतीस पद में इस प्रकार लिखा है, जीवते परमेश्वर के हाथों में पड़ना भयानक बात है। आइए दोस्तों, रोमियों की पत्री से ऐसे ही जीवनदायक बातों को जानने का प्रयास करें ताकि जीवन का आनंद हम ले सकें। जब तक हम जीवित हैं परमेश्वर के वचन से उसका आनंद लेते चले जाएं। दोस्तों, साथ ही साथ आपसे निवेदन है कि इस अध्ययन को ध्यान से सुनें और अंत में पूछे गए सवाल का उत्तर हमें sms या व्हाट्सएप के द्वारा भेजकर विजेताओं में शामिल हों। आइए अपने अध्ययन को आरंभ करें।
प्रिय मित्रों, आइए आज हम अपने अध्ययन में आगे बढ़ते हुए रोमियो के पत्री सात अध्याय उसके पांच पद को पढ़ें। यहाँ पर इस प्रकार से लिखा हुआ है, क्योंकि जब हम शारीरिक थे तो पापों की अभिलाषाएं जो व्यवस्था के द्वारा थी, मृत्यु का फल उत्पन्न करने के लिए हमारे अंगों में काम करती थीं। इसका सामना करें। क्या आप अपनी क्षमता में व्यवस्था पालन कर सकते हैं? व्यवस्था देह को वश में करने का आचरण भी है। देह ने व्यवस्था के अरुचिकर बंधन की अधीनता से विद्रोह किया और उसका उपहास किया। देह में क्षमता नहीं थी, इच्छा नहीं थी कि व्यवस्था के आदेशों का पालन करे। देह ने व्यवस्था के बंधनों को तोड़ दिया और अपरिवर्तनीय दंड अर्थात मृत्यु दंड पाया। हम रोमियो के पत्री सात अध्याय के छह पद में आगे पढ़ते हैं, परंतु जिसके बंधन में हम थे उसके लिए मरकर अब व्यवस्था से ऐसे छूट गए कि लेख की पुरानी रीति पर नहीं वरन आत्मा की नई रीति पर सेवा करते हैं। ध्यान दीजिए, अब व्यवस्था से ऐसे छूट गए अर्थात व्यवस्था से मुक्त हो गए या उसका निराकरण हो गया। मित्रों, इस भाग में परस्पर विरोधी शब्दों पर ध्यान दें। पद चार में मरे हुए और फल पाएं, पद छह में मरकर और सेवा करते हैं। आज हम सेवा इसलिए नहीं करते कि मुझे यह करना है, परंतु इसलिए कि मैं मसीह को प्रसन्न करने के लिए सेवा करने में आनंदित हूँ। विश्वासी स्वतंत्र किया गया है, परंतु प्रेम के कारण वह उद्धारकर्ता को अर्पित है, जो व्यवस्था के अधीन नहीं कर पाता था। यह पद मैं अपने कॉलेज और सेमिनारी के समय अपनी बाइबल में रखता था। मैं अपनी आत्मा के उद्धार का प्रयास नहीं करता, यह तो मेरे प्रभु ने कर ही दिया है, परंतु दास स्वरूप सेवा करता हूँ, ईश पुत्र के प्रेमाधीन। मेरे मित्रों, हम मसीह की सेवा करते हैं क्योंकि हम उससे प्रेम करते हैं। यूहन्ना रचित सुसमाचार इक्कीस अध्याय उसके सात पद में प्रभु यीशु ने शमौन पतरस से सीधा पूछा, क्या तू मुझसे प्रेम करता है? यही प्रश्न आपके और मेरे समक्ष है। भटके हुए संसार से परमेश्वर पूछता है, तू मेरे पुत्र के लिए क्या करेगा? वह तेरे लिए मरा है। तथापि विश्वासी से वह पूछता है, क्या तू मुझसे प्रेम करता है? मसीह जीवन है। मसीह हमारे द्वारा जीवित है। हम स्वयं के प्रयास से या व्यवस्था के द्वारा वह नहीं कर सकते। व्यवस्था में कुछ भी बुराई नहीं है, समस्या हमारे साथ है। हमें यह अंतर्ग्रहण करना है। मेरे प्रियो, जब हम शारीरिक थे, अर्थात हम में पुराना आदम का स्वभाव था, तब हम पापों की अभिलाषा हम में मृत्यु का फल उत्पन्न करने के लिए हमारे अंगों में काम करती थी, परंतु अब उन बंधनों से मुक्त होकर आत्मा की नई रीति पर सेवा करते हैं। हम पाप के बंधन में कैसे बंधे? देखिए पौलुस क्या कहता है रोमियो के पत्री सात उसके सात और आठ पद में। तो हम क्या कहें, क्या व्यवस्था पाप है? कदापि नहीं, वरन बिना व्यवस्था के मैं पाप को नहीं पहचानता। व्यवस्था यदि न कहती कि लालच मत कर तो मैं लालच को न जानता, परंतु पाप ने अवसर पाकर आज्ञा के द्वारा मुझ में सब प्रकार का लालच उत्पन्न किया, क्योंकि बिना व्यवस्था पाप मुर्दा है।
मेरे मित्रों, मैं इसका अर्थ स्पष्ट करता हूँ। तो हम क्या कहें, क्या व्यवस्था पाप है? ऐसा सोचे भी नहीं। इसके विपरीत व्यवस्था के बिना मुझे पाप का बोध भी नहीं था, क्योंकि मुझे तो पता ही नहीं था कि अवैध इच्छा क्या होती है। परंतु आज्ञाओं के द्वारा पाप को अवसर मिल गया और मुझमें हर प्रकार की अवैध इच्छाएँ उत्पन्न हो गई। व्यवस्था के बिना पाप मृतक है। जी हाँ, आपको स्मरण होगा कि पौलुस ने अध्याय छह में अपने विवाद को आरंभ करते हुए कहा था, तो हम क्या कहें, क्या हम पाप करते जाएँ? वह यहाँ फिर कहता है, तो हम क्या कहें, क्या व्यवस्था पाप है? इस अध्याय के प्रथम भाग में ऐसा प्रतीत होता है कि पौलुस कह रहा है कि व्यवस्था और पाप बराबर के हैं। पाप से मुक्त होने का अर्थ यदि व्यवस्था से मुक्ति है तो क्या वे दोनों एक नहीं? पौलुस इसे स्पष्ट करते हुए कहता है, कदापि नहीं। अब पौलुस स्पष्ट करेगा कि व्यवस्था भली है, वह परमेश्वर की इच्छा पूरी करती है। समस्या व्यवस्था के साथ नहीं है, समस्या हमारे साथ है, क्योंकि देह दोषी है। मेरे मित्रों, इस अध्याय के शेष भाग में पौलुस अत्यधिक वैयक्तिक है। ध्यान दीजिए कि वह प्रथम पुरुष सर्वनामों का प्रयोग कर रहा है, हम, मैं, मुझ आदि। इस भाग में प्रथम पुरुष सर्वनाम सैंतालीस बार आए हैं। अनुभव की बातें पौलुस के आंतरिक संघर्षों से उत्पन्न हैं। उसने अपने नए स्वभाव के सामर्थ्य में परमेश्वर के लिए जीने का प्रयास किया और पाया कि यह असंभव है। व्यवस्था ने पौलुस पर पाप के आधिपत्य को प्रकट किया। व्यवस्था उसके हृदय का एक्सरे थी। यदि आप व्यवस्था को अपने जीवन में लाएँगे तो आपके साथ भी ऐसा ही होगा। परमेश्वर का वचन दर्पण कहलाता है। वह हमारी सच्चाई को प्रकट करता है। यदि आपके चेहरे पर दाग है तो दर्पण उसे प्रकट करता है, परंतु उसे मिटा नहीं सकता। परंतु परमेश्वर के पास उसके निवारण का एक स्थान है। लहू से भरा एक सोता है, इमानुएल की धमनियों से निकला, और पापी उस सोते में डूबकर सब दोष के दाग धोते हैं। व्यवस्था पाप के अति को प्रकट करती है। व्यवस्था दोषी नहीं है, पुराना आदम का स्वभाव दोषी है। व्यवस्था में विहित निषेधाज्ञाएँ देह की दुर्बलता को उबारती हैं। वह प्रकट करती हैं कि मनुष्य पापी है।
एक बार एक परीक्षण किया गया कि देखें स्त्रियां स्वयं को अधिक निहारती हैं या पुरुष। अतः उन्होंने सार्वजनिक स्थान पर एक दर्पण रख दिया। मैं तो उससे कह देता कि स्त्रियां स्वयं को अधिक निहारती हैं, परंतु परीक्षण के परिणाम इसके विपरीत निकले। हम सब अपने आप को देखना पसंद करते हैं, हम सब दर्पण देखना पसंद करते हैं, एक को छोड़ परमेश्वर का वचन। हम उसे देखना पसंद नहीं करते क्योंकि वह कहता है कि हम पापी हैं, आशा रहित पापी। रोमियों सात उसके नौ पद में लिखा है, मैं तो व्यवस्था बिना पहले जीवित था, परंतु जब आज्ञा आई तो पाप जी गया और मैं मर गया। व्यवस्था दोषारोपण की सेवा है। व्यवस्था हमें दोषी ठहराने की अपेक्षा और कुछ नहीं कर सकती। रोमियो के पत्र सात अध्याय के दस पद में लिखा है, और वही आज्ञा जो जीवन के लिए थी मेरे लिए मृत्यु का कारण ठहरी। ओह, व्यवस्था के अनुसार जीने वाले की त्रासदी। वह उसे जीवन का मार्ग नहीं दिखाती है। यह सत्य है कि परमेश्वर ने कहा, व्यवस्था विवरण की पुस्तक आठ अध्याय के एक पद में, जो जो आज्ञा मैं आज तुझे सुनाता हूं उन सबों पर चलने की चौकसी करना, इसलिए कि तुम जीवित रहो। उस पर चलना ही तो कठिन था। व्यवस्था में कोई दोष नहीं था। दोष तो उसमें था जिसने यह सोचा कि व्यवस्था जीवन और सामर्थ्य प्रदान करेगी। उसने कुछ नहीं दिया। उसने तो मनुष्य की दुर्बलता, अयोग्यता और पाप को प्रकट किया। यदि ऐसी व्यवस्था जो जीवन दे तो वह परमेश्वर देता है। देखिए गलातियों के पत्र तीन अध्याय उसके इक्कीस पद में, जीवन और मसीही आचरण व्यवस्था से प्राप्त नहीं होते हैं। मेरे मित्रों, मैं एक उदाहरण देता हूं। कार एक अत्यधिक उपयोगी साधन है, परंतु यदि वह एक अयोग्य चालक के हाथ में हो तो वह खतरनाक वरन विनाशकारी हो सकती है। सच तो यह है कि वह मृत्यु का साधन बन जाती है। इसमें दोष कार का नहीं, चालक का होता है। समस्या मनुष्य के साथ है, वही अपराधी है। रोमियो के पत्र सात अध्याय के ग्यारह पद में लिखा है, क्योंकि पाप ने अवसर पाकर आज्ञा के द्वारा मुझे बहकाया और उसी के द्वारा मुझे मार भी डाला। यहाँ फिर से पाप को वैयक्तिक रूप दिया गया है और वह प्रलोभन देने वाला है। अदन की वाटिका के बाहर प्रत्येक मनुष्य को पाप ललचाता है। स्वयं एवं परमेश्वर के संबंध में अदन की वाटिका में शैतान ने मनुष्य को विश्वास दिलाया था कि परमेश्वर विश्वास योग्य नहीं है और मनुष्य स्वयं परमेश्वर से अलग एक परमेश्वर बन सकता है। पाप मनुष्य की संतान को विश्वास दिलाता है कि वे व्यवस्था पालन कर सकते हैं और परमेश्वर की उन्हें आवश्यकता नहीं है। पौलुस कहता है कि वह जीवनदायक थी, परंतु उसने पाया कि वह उसे मृत्यु में ले आई। पाप अंततः व्याप्त हो जाएगा, क्योंकि व्यवस्था पाप का ज्ञान लेकर आई है। मनुष्य के पास कोई बहाना नहीं है। फिर वही बात आती है कि समस्या व्यवस्था के साथ नहीं, मनुष्य के साथ है। रोमियो के पत्र सात अध्याय के बारह पद में हम पढ़ते हैं, इसलिए व्यवस्था पवित्र है और आज्ञा भी ठीक और अच्छी है। मेरे प्रियो, समस्या मनुष्य की है। जीवन के प्रश्न में मनुष्य ग है, वहीं डावाडोल है, विश्वास के योग्य नहीं है। हम रोमियो के पत्र सात अध्याय के तेरह पद में आगे पढ़ते हैं, तो क्या वह जो अच्छी थी मेरे लिए मृत्यु ठहरी? कदापि नहीं, परंतु पाप उस अच्छी वस्तु के द्वारा मेरे लिए मृत्यु का उत्पन्न करने वाला हुआ कि उसका पाप होना प्रकट हो, और आज्ञा के द्वारा पाप बहुत ही पापमय ठहरे। यह एक विचित्र सेमिनरी का कथन है। यह अच्छी बात का विकृति है। आज्ञाएँ जीवन संचार में पूर्ण रूपेण असक्षम थीं। मनुष्य को बाहरी सहायता की आवश्यकता थी, क्योंकि व्यवस्था पाप की गहराई को बढ़ा रही थी। रोमियो के पत्र सात उसके चौदह पद में आगे लिखा है, हम जानते हैं कि व्यवस्था तो आत्मिक है, परंतु मैं शारीरिक और पाप के हाथ बिका हुआ हूँ। यह पौलुस की गवाही है। हम जानते हैं, अर्थात विश्वास से परस्पर सहमत हैं। व्यवस्था आत्मिक इसलिए थी कि वह पवित्र आत्मा के द्वारा दी गई थी और परमेश्वर के वचन का अंग थी। दूसरे शब्दों में वह धर्मशास्त्र की अभिव्यक्ति थी। उदाहरण के लिए पहला कुरिन्थियों के पत्र दस अध्याय उसके चार पद में चट्टान को आत्मिक कहा गया है, क्योंकि वह पवित्र आत्मा द्वारा प्रकट हुई थी। जंगल में इसराइल को आत्मिक भोजन और आत्मिक जल, जो पवित्र आत्मा के प्रावधान के कारण आत्मिक कहलाया था। देखते हैं, परंतु मैं शारीरिक अर्थात देह, यहाँ देह का अर्थ हड्डी और मांस से नहीं है। हमारी देह उदासीन है और बुरे एवं भले दोनों के लिए काम करती है। यह उस कार के समान है जिसका मैंने उदाहरण दिया था। यहाँ शरीर पुराने मन, आत्मा और स्वभाव का प्रतीक है।
वे शरीर को काम में लेते हैं, अतः देह पाप से दूषित हो गई है। उदाहरण के लिए एक शिशु के चेहरे को देखें, तदुपरांत पचास वर्ष बाद उसे फिर देखें। पाप ने देह की सतह पर भी अस्थायी रेखाएँ डाल दी हैं। देह निष्क्रिय है और परमेश्वर के निमित्त उसमें न तो क्षमता है और न ही संभाव्यता। वह पापी स्वभाव के वश में है, जिसकी शाखाएँ देह और मन के अंतरतम भागों में पहुँची हुई है। मस्तिष्क केवल बुराई की युक्ति का साधन है। हमारे तंत्रिका तंत्र दुष्टता करने के लिए तत्पर रहते हैं। मनुष्य का मन प्राणवन से दुष्ट है। वह दुष्टता करना चाहता है और देह उसका साथ देती है। आइए हम देखते हैं उद्धार प्राप्त आत्मा का संघर्ष। रोमियो के पत्र सात अध्याय के पंद्रह पद में लिखा है, जो मैं करता हूँ उसको नहीं जानता, क्योंकि जो मैं चाहता हूँ वह नहीं किया करता, परंतु जिससे मुझे घृणा आती है वही करता हूँ। यहाँ दो स्वभाव में परस्पर संघर्ष है, पुराना स्वभाव और नया स्वभाव। इस भाग में दो मैं हैं। पहला पुराना स्वभाव है जो अपना अधिकार दर्शाता है, जो मैं चाहता हूँ यह नए स्वभाव की कामना है, वह नहीं किया करता। पुराना स्वभाव विद्रोह करके करने नहीं देता है, जिससे मुझे घृणा आती है। यह नया स्वभाव है जो घृणा करता है, वही करता हूँ। पुराना स्वभाव बेधड़क आगे बढ़कर कार्य करता है। मेरे मित्रों, क्या आपको अपने मसीही जीवन में इसका अनुभव हुआ है? क्या आप कोई ऐसा काम करते हैं जिसके करने के बाद आपको स्वयं से घृणा होती है? तब आप कहते हैं, हे प्रभु, मैंने तुझे कैसा निराशा किया है। मेरे विचार में परमेश्वर की प्रत्येक संतान का यह अनुभव है। पौलुस यहाँ अपने स्वयं के अनुभवों का उल्लेख कर रहा है। उसके जीवन में ऐसा प्रतीत होता है कि तीन समय हुए हैं। एक, जब वह एक घमंडी व्यवस्था पालक फरीसी था, बलिदान चढ़ाकर और अन्य प्रयास करके परमेश्वर के साथ उचित संबंध बनाने की मूर्खता कर रहा था, जबकि व्यवस्था उसे सदा ही दोषी ठहरा रही थी। दूसरा समय वह था जब दमिश्क के मार्ग में उसकी मसीह से भेंट हुई और घमंडी युवा फरीसी ने मसीह को अपना उद्धारक प्रभु स्वीकार किया, परंतु वह अब भी यही सोचता था कि वह मसीही जीवन जीने के लिए अपने आप में सक्षम है। उसके नए स्वभाव ने कहा, मैं अब परमेश्वर के लिए जीऊंगा, परंतु वह असफल रहा और कुछ समय वह संघर्ष और असफलता के घेरे में रहा। मैं नहीं जानता कि उसका यह समय कितना लंबा था, परंतु मेरे विचार में वह अधिक समय इस दशा में नहीं था।
तब वह दिन भी आया जब वह जयवंत हुआ, परंतु वह पौलुस नहीं था, वह मसीह यीशु था। पौलुस ने सीख लिया था कि मुख्य बात थी समर्पण और वशीभूत होना और पवित्र आत्मा को उसके द्वारा मसीही जीवन जीने देना। रोमियो की पत्री सात अध्याय के सोलह पद में आगे लिखा है, यदि जो मैं नहीं चाहता वही करता हूं तो मैं मान लेता हूं कि व्यवस्था भली है। जब पुराना स्वभाव आज्ञा तोड़ता है, यहाँ लालच करना है, तब नया स्वभाव व्यवस्था से सहमत होता है कि लालच करना बुरा है। पौलुस व्यवस्था से संघर्ष नहीं कर रहा था क्योंकि उसने व्यवस्था का उल्लंघन किया। वह विश्वासी होने के कारण मानता था कि व्यवस्था भली है। रोमियो के पत्र सात के सत्रह में लिखा है, तो ऐसी दशा में उसका करने वाला मैं नहीं, वरन पाप है जो मुझमें बसा हुआ है। दूसरे शब्दों में, मैं नहीं, नया स्वभाव जो करता है, परंतु पाप पुराना स्वभाव जो मुझमें है। देखिए, पौलुस में अब भी पुराना स्वभाव था। रोमियो सात के अठारह में पढ़ते हैं, क्योंकि मैं जानता हूँ कि मुझमें अर्थात मेरे शरीर में कोई अच्छी वस्तु वास नहीं करती। इच्छा तो मुझमें है, परंतु भले काम मुझसे बन नहीं पड़ते। इस संघर्ष में पौलुस ने दो बातें सीखी थी। हम विश्वासियों को भी ये दो बातें सीखना आवश्यक है। मुझमें पुराना स्वभाव जिसकी हम चर्चा कर रहे हैं, कोई अच्छी वस्तु वास नहीं करती। क्या आपने यह सीख लिया है? क्या आपको भी यह बोध हुआ है कि आप में कोई अच्छी वस्तु वास नहीं करती है? हम में से कितने विश्वासी यह सोचते हैं कि हम दैहिक प्रयासों द्वारा परमेश्वर को प्रसन्न कर सकते हैं? अनेक विश्वासी जो इस तथ्य की खोज नहीं कर पाए हैं, वे दीमकों की नाई व्यस्त रहते हैं और कलीसियाओं में यही प्रभाव डालते हैं। वे मधुमक्खियों की नाई व्यस्त तो रहते हैं, परंतु शहद एकत्र नहीं करते। वे कलीसिया में पद प्राप्त कर लेते हैं और सोचते हैं कि वे परमेश्वर को प्रसन्न कर रहे हैं, यद्यपि वे कलीसियाई कार्यकलापों में व्यस्त रहते हैं। मसीह यीशु के साथ उनका जीवन संबंध नहीं होता है। उनके जीवनों से मसीह प्रकट नहीं होता है। वे अपनी क्षमता में दैहिक प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने पौलुस का सबक नहीं सीखा। मैं जानता हूँ कि मुझमें अर्थात मेरे शरीर में कोई अच्छी वस्तु वास नहीं करती। मेरे मित्रों, व्यक्तिगत रूप से कहें तो मैं जो भी अपने आप करता हूँ उससे परमेश्वर घृणा करता है। परमेश्वर उसे स्वीकार नहीं करेगा। परमेश्वर उसको काम में नहीं लेगा। जब काम दैहिक हो तो वह अच्छा नहीं है। क्या आपने यह सीख लिया है?
यह एक महान शिक्षा है। प्रभु यीशु ने कहा यूहन्ना रचित सुसमाचार तीन अध्याय उसके छह पद में, जो शरीर से जन्मा है वह शरीर है और वह सदा ऐसा ही रहेगा। परंतु पहला यूहन्ना के पत्री तीन अध्याय उसके नौ पद में लिखा है, जो कोई परमेश्वर से जन्मा है वह पाप नहीं करता। उफ, यह कैसा अद्भुत है। हमें नया स्वभाव दिया गया है और वह नया स्वभाव पाप नहीं करता। मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि नया स्वभाव कभी पाप नहीं करेगा। यदि मैं पाप करता हूँ तो वह पुराना स्वभाव है। नया स्वभाव ऐसा नहीं करेगा। नया स्वभाव पाप से घृणा करता है। यह नया स्वभाव मुझे रात में सोने नहीं देता है। वह कहता है, देख तू गलत है, तुझे सुधार करना है। मेरे प्रियो, पौलुस ने कुछ और भी सीखा जो हमारे लिए अत्यधिक महत्वपूर्ण है, वरन हमें सीखना भी चाहिए। इच्छा तो मुझमें है, परंतु भले काम मुझसे बन नहीं पड़ते। उसने यह देखा कि पुराने स्वभाव कुछ अच्छा नहीं और नए स्वभाव में सामर्थ नहीं। नया स्वभाव परमेश्वर की सेवा करना चाहता है, परंतु शारीरिक मनुष्य परमेश्वर का बैरी है। यह परमेश्वर की व्यवस्था के अधीन नहीं है और न ही कभी हो सकता है। देखिए रोमियो के पत्र आठ उसके सात पद में, परंतु नए स्वभाव में सामर्थ नहीं है। मेरे मित्रों, मुझे स्मरण है कि जब मैंने मसीही जीवन आरंभ किया था तब मैं परमेश्वर के लिए जीना चाहता था। यही वह समय था जब मैं मुँह के बल गिर पड़ा और मैं इससे अधिक बुरा कभी नहीं गिरा। मैंने सोचा था कि मैं स्वयं कर सकता हूँ, परंतु मैंने देखा कि नए स्वभाव में सामर्थ्य नहीं है। यही कारण है कि प्रचारक को सभा में अच्छी प्रतिक्रिया देखने को मिलती है। मुझे विश्वास नहीं होता। आराधना में नब्बे प्रतिशत निर्णय उन विश्वासियों द्वारा लिए जाते हैं जो अपने मसीही जीवन में पराजय का जीवन जी रहे हैं। वे जो कह रहे हैं वह वास्तव में यह है, मैं परमेश्वर के लिए जीना चाहता हूँ, मैं अधिक अच्छा काम करना चाहता हूँ। सभाओं में प्राय उपदेशक कहता है, जो आज से परमेश्वर के लिए जीना चाहते हैं हाथ उठाएँ। वे जो परमेश्वर के अधिकाधिक निकट आना चाहते हैं हाथ उठाएँ। वे जो परमेश्वर को अपना जीवन समर्पित करते हैं आगे आ जाएँ। जिस पल उपदेशक यह कहता है उसी पल उसने मुझे वशीभूत कर लिया। मैं यही तो करना चाहता हूँ। मेरा नया स्वभाव कहता है मैं निश्चय ही परमेश्वर के लिए जीना चाहता हूँ, परंतु उसमें सामर्थ्य नहीं है। असंख्य विश्वासी इस बात को समझने से चूक जाते हैं।
कुछ लोग तो वर्षों से वेदी पर आ रहे हैं और बस वे इतना ही कर पाते हैं, केवल सामने आना। इसके आगे वे कोई उन्नति नहीं करते। यह सत्य समझना, अंतर्ग्रहण करना उनके लिए कैसा आवश्यक है। आज आपकी स्थिति क्या है?
पिछले प्रश्न का उत्तर है बी, इसराइल राष्ट्र। मूसा की व्यवस्था इसराइलियों के साथ इसराइल राष्ट्र को भी प्रदान की गई थी। आज का प्रश्न है, पौलुस प्रेरित ने नए स्वभाव की सामर्थ में परमेश्वर के लिए जीने का प्रयास किया और पाया कि यह खाली स्थान है। ए, अपूर्ण, बी, पर्याप्त, सी, अधूरी, डी, असंभव। मित्रों, इस प्रश्न का उत्तर हमें कल सुबह छह बजे से पहले विकल्प ए, बी, सी या डी के साथ अपना नाम, पता, स्थान के साथ nine six five one four three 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 nine seven पर sms या व्हाट्सएप करें। सभी विजेताओं को विशेष पुरस्कार प्रदान किए जाएँगे। धन्यवाद।
क्या आपको यह कार्यक्रम पसंद आया? अभी हमें एक मिस कॉल करें और आप अगले विजेता हो सकते हैं।
दोस्तों, क्या आपने कभी मधुमेह या डायबिटीज की बीमारी से पीड़ित व्यक्ति के ऊपर ध्यान दिया है? जब उसे मालूम हो जाता है कि उसे शुगर की बीमारी हो गई है तो उसके अंदर मीठा खाने की जिज्ञासा और तीव्र होते चले जाती है। मानो वह उससे पहले मीठा के बिना जीता नहीं था या जीवन जी नहीं सकता था। सच तो ये है कि उसके पहले वह मीठा मिलने पर ही खाया करता था, लेकिन अब वह हर समय लालसा करता है कि कहीं से उसे या कहीं ना कहीं से उसे मीठा मिल जाए, या उसे वो चुपचाप खाने का प्रयास करता है। जब तक वह नहीं जानता था कि उसे ये बीमारी है, उसे खाने में उसके लिए कोई बीमारी या कोई बुराई नहीं थी, लेकिन जब वह जान गया तो अब उसे ये उसके लिए बुराई बन गई है या हानि का कारण बन चुका है। तो क्या ये जानकारी उसके लिए सही नहीं है? हम सब जानते हैं कि ये जानकारी उसके जीवन के लिए उचित है ताकि अपने जीवन की देखभाल वह स्वयं कर सके। पौलुस हमें यही समझाने का प्रयास कर रहा है कि व्यवस्था से पाप की पहचान हुई, इसलिए ये बुरी नहीं है, पर यह हमें पाप से छुटकारा कभी नहीं दे सकती। एक विश्वासी के पास दो चरित्र हैं, पुराना मनुष्यत्व और दूसरा नया मनुष्यत्व। मसीही जीवन नया मनुष्यत्व का समर्थक है जो पाप की सेवा कभी नहीं करता। यदि मैं पाप में आनंदित होता हूं तो मैं उसमें बिका हुआ हूं या उसमें आज भी पड़ा हुआ हूं।
आज आप किस ओर हैं दोस्तों? विचार करें, क्या पाप में है? क्या आप आज पाप में आनंद लेते हैं या पाप करके आप दुखी होते हैं, खेदित होते हैं? आपके जीवन के बारे में आप जानते हैं। और यदि आपकी स्थिति ऐसी है कि आप पाप में आनंद लेते हैं तो आज आपको पश्चाताप करने की आवश्यकता है, क्योंकि यदि आप में वो जीवन है जो परमेश्वर का जीवन है तो आप कभी भी पाप में पड़ने के बाद उसमें आनंदित नहीं होंगे, परंतु आप परमेश्वर की ओर जाना चाहेंगे। आइए हम प्रार्थना करें कि यदि हमें आज एक ऐसा निर्णय लेने की आवश्यकता है तो हम वो निर्णय आज ही लेने पाए। आइए प्रार्थना करें। हमारे स्वर्गीय पिता, हमारे प्रभु यीशु क्रिस्ट के नाम से आपको धन्यवाद देते हैं कि आज एक सुंदर अद्भुत अध्ययन आपने हमें दिया कि हम अपने जीवन में इस बात का आंकलन करें कि क्या हम पाप में आनंद ले रहे हैं या हम पाप से बाहर निकलने में कश्मकश कर रहे हैं। प्रभु, हमारी स्थिति आप जानते हैं और हमारे सारे दर्शक स्वयं जानते हैं कि उनकी स्थिति क्या है। पिता, हमारे दर्शकों के लिए प्रार्थना करते कि आप उन्हें ऐसी सामर्थ्य दें कि यदि वे आज पाप में पड़े हुए हैं और उससे निकलना चाहते हैं तो आप उनकी सहायता करें, और यदि वे पाप में आनंद ले रहे हैं, पाप का मजा ले रहे हैं, तो पिता अनुग्रह करें कि उनका हृदय बदले, वे पश्चाताप करें और पिता उस पाप से बाहर आने पाएं। आदर और महिमा के साथ इस विनती को प्रभु यीशु क्रिस्ट के नाम से मांगते हैं, आमीन। दोस्तों, अगले प्रसारण में इस अध्ययन को आगे बढ़ाते हुए आपके सामने फिर हाजिर होंगे। तब तक एक दूसरे के लिए प्रार्थना करते रहें। प्रभु आपको आशीष दे। नमस्कार।